ये मनुष्य जन्म की नींव है garbh sanskar. इसी के द्वारा हम अच्छे मनुष्यों को इस समाज में ला सकते हैं।
हमारे बाल संस्कार केंद्र में 1.5 साल के बच्चे से शुरुआत होती है और 10-11 साल तक के बच्चे हमारे बाल संस्कार में आते हैं।
पूज्य बापूजी ने आज के बच्चों का जो पतन देखा और उनको बड़ी करुणामयी दृष्टि करके उन्होंने आज के समय में बच्चों के लिए गुरुकुल खोले।
बापूजी आज के युग के एक महर्षि हैं। युवानों के चारों तरफ से आक्रमण हो रहे हैं, एडिक्शन के, पोर्नोग्राफी के, तो उनकी रक्षा करने के लिए बापूजी ने युवा सेवा संघ की स्थापना की।
समाज को अच्छा स्थापित करने के लिए और समाज को सुसज्जित रखने के लिए महिला एक रीढ़ की हड्डी कही जाती है और महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान रहता है।
ऋषि दर्शन हमारी एक इलेक्ट्रॉनिक स्पिरिचुअल मैगजीन है। तो आज के डेट में यदि हम एंड्रॉयड फ़ोन के माध्यम से उनके फ़ोन तक, उनके स्क्रीन तक पहुंच पाते हैं पूज्य श्री के संदेश को लेकर, जो कि समाज के सभी श्रेणी के लोगों के लिए लाभप्रद है।
देश काल परिस्थिति के अनुसार वो सत साहित्य के रूप में पूज्य बापूजी ने वेदों उपनिषदों का जो अमृतमय वचन सुनाया, उनके अमृतमय वचन सत साहित्य केंद्र पर उपलब्ध हैं।
आज हम आए हैं Sant Shri Asharamji Ashram Ahmedabad में, जहां पर 15 जनवरी 2023 को शुरू हुआ था उत्तरायण पर ध्यान योग शिविर। शिविर में भाग लेने देश के अनेक राज्यों से हजारों की तादाद में लोग आए हैं। घर जैसी सुविधा ना होने के बाद भी यहाँ पे आए हुए लोगों के चेहरे पे प्रसन्नता और रौनक देखते ही बनती है। हैरानी वाली बात है कि बापूजी का इतना कुप्रचार होने के बाद भी इन लोगों की श्रद्धा बापूजी में अडिग है। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी यह उत्तरायण शिविर यहाँ पर मनाया गया है। यह शिविर Women Empowerment, महिला सशक्तिकरण का एक जीता जागता एग्जाम्पल है, एक उदाहरण है, क्योंकि बापूजी पर एक लड़की ने ही आरोप लगाया था, मगर यहाँ पे अगर आप चारों तरफ नज़र घुमा के देखेंगे तो हजारों महिलाओं ने इस शिविर में बढ़ चढ़ के भाग लिया है। कोई सत्र में है, कोई सेवा में है, अलग अलग तरह से महिलाएं यहाँ पर दैवी कार्य में बापूजी से जुड़ी हुई हैं। तो आज हम बात करने वाले हैं कि बापूजी का इतना कुप्रचार होने के बाद भी क्यों उनकी बापू में श्रद्धा इतनी बनी हुई है। साथ ही साथ हम अन्य लोगों से भी बात करेंगे और जानेंगे शिविर में उनका अनुभव।
शिविर में यहाँ पे अलग अलग सेवाओं के बहुत सारे अलग अलग स्टॉल्स लगे हैं। हम आए हैं इस स्टॉल पे, यहाँ पे महिलाओं की भीड़ है और यहाँ पे जो सेवा कर रही हैं वो भी महिलाएं हैं। तो इसी स्टॉल से शुरू करते हैं और जानते हैं इन महिलाओं से कि क्या है इनकी सेवा, किस तरह का देवी कार्य है। थोड़ा सा आप हमें अपने इस देवी कार्य के बारे में बताएं।
दिव्य शिशु garbh sanskar जो है ये सबसे महत्वपूर्ण पड़ाव है, क्योंकि ये नींव है मनुष्य जन्म की। और जैसा कि आज वैज्ञानिक लोग भी इस बात को सिद्ध कर रहे हैं कि जो गर्भस्थ शिशु होता है 3 माह का जब वो हो जाता है तब तक उसका मस्तिष्क पूर्ण रूप से विकसित हो जाता है और वो जितने भी संस्कार हैं और जो भारत के जगत का भी जो ज्ञान है 98% वो माँ के गर्भ में ही ग्रहण कर लेता है।
जी।
क्योंकि माता जिस वातावरण में रहती है, किन लोगों से किस प्रकार के वार्तालाप करती है, क्या चीज़ें वो देखती है, कैसा वो भोजन करती है, कैसा उसका आचार विचार व्यवहार है, ये सब चीज़ों को माँ के गर्भ में पल रहा शिशु ग्रहण करता है।
जी।
तो अब आप सोच सकते हैं कि गर्भ का जो समय है कितना महत्वपूर्ण है, क्योंकि उसके बाद जब बच्चा विद्यालय जाने लगता है, महाविद्यालय जाता है और इस जगत रूपी पाठशाला से सीखता है, वो मात्र 2% है। तो इसलिए ये मनुष्य जन्म की नींव है garbh sanskar. इसी के द्वारा हम अच्छे मनुष्यों को इस समाज में ला सकते हैं, अच्छे व्यक्तित्वों को हम इस समाज को उपलब्ध करा सकते हैं।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना कीमती समय हमें दिया और अपनी सेवाओं के बारे में हमें बताया। खूब खूब धन्यवाद। हरि।
हरिओम।
महिलाओं से चर्चा तो हमारी जारी रहेगी। अब हम हैं युवा सेवा संघ मुख्यालय के सामने। हम बात करेंगे युवाओं से, जानेंगे क्या है युवा सेवा संघ। तो आप हमें बताइए कि किस तरह की सेवाओं में कार्यरत है युवा सेवा संघ।
देखिए, बेसिकली किसी भी देश का अगर आपको फ्यूचर प्रेडिक्ट करना है तो आप युवा की एक्टिविटीज़ देख करके प्रेडिक्ट कर सकते हो। तो बापूजी ये बात को अच्छे तरह से जानते हैं और बापूजी आज के युग के एक महर्षि हैं। तो उन्होंने ये देखा कि जब युवानों का पतन हो रहा है, युवानों के चारों तरफ से आक्रमण हो रहे हैं, एडिक्शन के, पोर्नोग्राफी के बहुत सारे आक्रमण हो रहे हैं, ऐसे समय में युवानों की रक्षा कैसे की जाए? तो उनकी रक्षा करने के लिए बापूजी ने युवा सेवा संघ की स्थापना की। और ये युवा सेवा संघ की विंग्स जो हैं पूरे भारत भर में 400 से ऊपर विंग्स हैं। और यहाँ के जो युवान हैं वो प्रयास करते हैं कि वो अपने जीवन को भी उन्नत करें और जो दूसरे युवान हैं उनके जीवन को भी वो उन्नत करें।
जी, तो किस तरह से आप हमें थोड़ा सा और बताइए कि किस तरह की सेवा करता है युवा सेवा संघ। यहाँ मैं देख रही हूँ बहुत सुंदर प्रदर्शनी लगी हुई है मुख्यालय में, तो आप थोड़ा सा इस प्रदर्शनी के बारे में भी हमें बताएं।
देखिए, युवा सेवा संघ में कई प्रकार की सेवाएं हैं, वर्ष भर की 18 से ऊपर सेवाएं हैं। आप देख सकते हैं शरबत प्याव वितरण से लेकर के आपातकालीन सेवा कार्य होते हैं, है ना। होली में जो केमिकल रंगों से लोग प्रभावित होते हैं तो उस समय वैदिक होली का प्रचार प्रसार होता है। तुलसी पूजन, मातृ पितृ पूजन, व्यसन मुक्ति अभियान, युवा धन सुरक्षा अभियान, देशभक्ति यात्राएं, जरूरतमंदों में भंडारे, ऐसे बहुत सारे दैवी कार्य जो हैं युवा सेवा संघ से चलाए जाते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद। ये सुन के ही बहुत अच्छा लग रहा है कि sant shri asharamji bapu की सोच कितनी सूक्ष्म है, कितनी दिव्य है कि वो गर्भावस्था में तो किस तरह से संस्कार देने चाहिए उसका ध्यान तो रखते ही हैं, साथ में युवावस्था में किन चीज़ों का ध्यान रखा जाता है, किस तरह से एक युवा का निर्माण होता है ताकि वो देश को उन्नत कर सके और ऊंचाइयों पर ले जा सके। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, अपना समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद। धन्यवाद।
हरिओम। तो हम अब जानेंगे Mahila Utthan Mandal के बारे में, क्या है ये। हरिओम।
हरिओम। कोई भी समाज में इस समाज को अच्छा स्थापित करने के लिए और समाज को सुसज्जित रखने के लिए महिला एक रीढ़ की हड्डी कही जाती है और महिलाओं का बहुत बड़ा योगदान रहता है। अगर महिला ही सशक्त नहीं होगी तो समाज या परिवार परिपक्व नहीं हो पाएगा। तो मैं आपको बता रही हूँ कि बापूजी ने इन महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए उनका आध्यात्मिक विकास, बौद्धिक विकास, शारीरिक विकास और सर्वांगीण विकास को बढ़ावा देने के लिए बापूजी ने महिलाओं के उत्थान के लिए चले स्व की ओर शिविर का आरंभ किया। बापूजी ने चले स्व की ओर शिविर में को जप सिखाया जाता है, dhyan सिखाया जाता है, उनका सर्वांगीण विकास होता है, बौद्धिक विकास होता है, उनको मतलब अपने गृहस्थ में रहकर अपने समाज का किस तरह उत्थान करना, अपने परिवार को किस तरह ऊपर उठाना, वो सब उसमें सिखाया जाता है।
जी। जी। जी।
तो बापूजी ने महिलाओं के लिए जो किया ना, तो मुझे नहीं लगता कि कोई समाज या कोई नेता इस प्रकार का कार्य कर पाएगा।
बिल्कुल।
इस युग में जो महिलाओं का जितना पतन हुआ है ना, ये सब किसी युग में नहीं हुआ है।
जी।
तो ये बापूजी ने महिला को निर्भीक बनाने के लिए ये सेवाएं चालू की है।
जी, तो इन्होंने बहुत सुंदर तरीके से बताया कि Mahila Utthan Mandal का उद्देश्य है महिला का सशक्तिकरण करना। आजकल Women Empowerment की बातें बाहर बहुत की जाती है, पर सही मायने में अगर जिन्होंने Women Empowerment किया है, महिला सशक्तिकरण किया है, वो पूज्य बापूजी हैं। धन्यवाद आपका बहुत बहुत अपना अनुभव हमारे साथ साझा करने के लिए। ऐसे ही सेवा कार्यों के कारण ही शायद आज जो लोगों का है, जो उनकी सोच है बापूजी के प्रति, वो चेंज हो गई है। किस तरह से मीडिया ने जो कुप्रचार किया है वो इन्हीं सेवाओं से सुप्रचार में बदल गया है और घर घर में ये बात साबित हो रही है कि बापूजी निर्दोष हैं। हरिओम। इन्हीं सेवाओं की श्रृंखला में बढ़ते हैं आगे और जानते हैं ऋषि दर्शन के बारे में। ऋषि दर्शन क्या है, ये सेवा क्या है, इसका उद्देश्य, बात करेंगे यहाँ पे कार्यरत सेवादारियों से और जानेंगे ऋषि दर्शन का उद्देश्य।
देखिए, ऋषि दर्शन हमारी एक इलेक्ट्रॉनिक स्पिरिचुअल मैगजीन है। आज के डेट में स्मार्टफोन लगभग सभी जनरेशन के लोग यूज़ करते हैं।
जी।
वहाँ पर लोग YouTube आदि के माध्यम से ऐसी चीज़ें देखते हैं जो उनके पतन का कारण बनता है।
बिल्कुल।
ऐसे में हमारा ऑडियंस टारगेट रहता है कि ऋषि प्रसाद के माध्यम से जो ऑडियंस तक हम नहीं पहुँच पाते, क्योंकि पत्रिका सब नहीं पढ़ पाते, उतनी समय नहीं है, तो आज के डेट में यदि हम एंड्रॉयड फ़ोन के माध्यम से उनके फ़ोन तक, उनके स्क्रीन तक पहुँच पाते हैं पूज्य श्री के संदेश को लेकर, और उनके फ़ोन में हर महीने एक नई तरह की ई मैगजीन जाती है, वह वीडियो मैगजीन के माध्यम से हम उनको स्वस्थ सुखी सामान्य जीवन के गुण बताते हैं।
हमने सुना है ऋषि दर्शन तो ऑनलाइन मैगजीन है, एक ऋषि प्रसाद है ऑफलाइन मैगजीन, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
जी देखिए, ऋषि प्रसाद हमारी सबसे पुरानी सेवा है। ऋषि प्रसाद एक ऐसी मैगजीन है जो स्वस्थ, सुखी और सम्मानित जीवन जीने का आधार बनाती है। पूज्य श्री के संदेश के माध्यम से हम सभी ऐसे सस्ते घरेलू नुस्खे बताते हैं जो समाज के डायरेक्टली एकदम उनके घर से जुड़ा हुआ मुद्दा है। तो इस तरीके से हम इस दुष्प्रचार के युग में भी प्रतिदिन सदस्य नए बना रहे हैं और हमारा sewakarya जारी भी है।
अब हम आ गए हैं बाल संस्कार केंद्र के मुख्यालय पे। यहाँ पे हमारे साथ जुड़े हैं गुरविंदर जी, इनसे हम जानेंगे एक प्रकार की सेवाएं की जाती हैं बाल संस्कार केंद्र में। हरिओम।
हरिओम।
तो आप हमें ये बताइए कि जैसे कि ये नाम है बाल संस्कार केंद्र, तो ऐसे सुनने में लग रहा है कि ये बच्चों के लिए है, तो ये किस आयु वर्ग को टारगेट करता है और क्या-क्या इसमें सेवाएं की जाती हैं?
हमारे बाल संस्कार केंद्र में 1.5 साल के बच्चे से शुरुआत होती है और 10-11 साल तक के बच्चे हमारे बाल संस्कार में आते हैं और उसमें वो यहाँ आकर ध्यान, प्राणायाम, एकाग्र होने की शक्ति जानते हैं और वो पढ़ाई में अच्छे अंक कैसे लाए, ये सब चीज़ें तो लौकिक जगत की हो गई। इसके अलावा वो माता पिता का आदर करे, उनकी एक दिनचर्या कैसी होनी चाहिए एक अच्छे बालक की, वो बाल संस्कार में आए हैं, यानी कि बच्चों को संस्कार देने की एक बहुत ही सुंदर पद्धति है। और ये sewakarya सिर्फ हमारे अहमदाबाद या भारत में नहीं, पूरे विश्व भर में, और ये हमारे केंद्र पूरे 17,000 से अधिक चलाए जाते हैं।
बहुत ही दिव्य विचार और दिव्य सोच है पूज्य बापूजी की। और हमने इतने जो शिविर के जो प्रदर्शनी है, मुख्यालय है, हम वहाँ पे गए हैं, हर आयु वर्ग के लिए कुछ ना कुछ बापूजी ने संजो के रखा है। ऐसा कोई भी आयु वर्ग नहीं है जिसको उन्नत के लिए बापूजी के देवी कार्य ना चल रहे हों। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हरिओम। धन्यवाद। तो अब हम बात करेंगे अमिता जी से जो गुरुकुल से जुड़े हुए हैं, उनसे जानेंगे कि क्या उद्देश्य है बापूजी का, क्या मकसद है कि जो उन्होंने गुरुकुल देश में खोला है। आपका हमारे शो में बहुत बहुत स्वागत है। हरिओम।
पूज्य बापूजी ने आज के बच्चों का जो पतन देखा और उनको बड़ी करुणामयी दृष्टि करके उन्होंने आज के समय में बच्चों के लिए गुरुकुल खोले ताकि बच्चों का सर्वांगीण विकास हो। क्योंकि आज हम देख रहे हैं बहुत स्कूल है, कॉन्वेंट स्कूल है, दुनिया भर की उनको अंदर उसमें एक्टिविटी सिखाई जाती है, कितना किताबी नॉलेज दिया जाता है, पर आज बच्चे का अंदर से जो विकास होना चाहिए, सर्वांगीण विकास होना चाहिए, उस पर कौन ध्यान नहीं दे रहा। वैसे शिक्षण बढ़ने पर देखा जाए तो सज्जन पुरुषों की संख्या समाज में बढ़नी चाहिए, जबकि आज अशांति बढ़ रही है, पारिवारिक झगड़े बढ़ रहे हैं, बच्चे बीमार ज़्यादा हो रहे हैं, तो सही में जो शिक्षा है वो नहीं मिल रही, सिर्फ किताबी पढ़ाई।
जी।
मतलब एक तरफ कह सकते हैं कि बच्चे पढ़ लिख के बड़े अफसर बन जा रहे हैं, डॉक्टर बन जा रहे हैं, इंजीनियर बन जा रहे हैं, बड़ी बड़ी कंपनी के सीईओ बन जा रहे हैं, पर आज एक अच्छे इंसान नहीं बन पाते।
बिल्कुल।
गुरुकुल में हमारी शिक्षण पद्धति वो तो हम जो चलाते हैं, जो बाहर की किताबी पढ़ाई है वो तो हम पढ़ाते ही हैं, उसके साथ में हमारी गुरुकुल की दिनचर्या इस तरह से बनी हुई है कि बच्चे की जो सुषुप्त शक्तियों का विकास करना है, ये जो केंद्रों का विकास करना है, वो साहजिक रूप से हो ही जाता है।
अपनी भारतीय संस्कृति ज्ञान प्रधान है। मनुष्य जीवन में सच्ची यदि समझ हो, अच्छी समझ हो, तो उसका जीवन निर्दुख होता है। वो समाज के लिए, देश के लिए, अपने लिए सुखमय जीवन जीता है। जिसके जीवन में अच्छी समझ नहीं, उसका जीवन तो पशुवत है। पूज्य बापूजी ने वेदों, उपनिषदों, गीता, रामायण, भागवत आदि का जो अमृतमय वचन सुनाया है, उनके अमृतमय वचन सत्य साहित्य केंद्र पर उपलब्ध हैं, जिसमें बच्चे से लेकर बूढ़े तक, विवाहित अविवाहित, स्त्री पुरुष, सबके लिए उनको जीवन को उन्नत बनाने के लिए, जीवन को सुखमय बनाने के लिए, जीवन को निरोग बनाने के लिए बड़ी ही सारगर्भित, संक्षिप्त और अच्छी अच्छी बातें हैं।